जी शैडिूल ये वर्क एस्टिमेट क्या होता है? इसे कैसे उप्योग किया जाता है? सेट इजी वर्ल्ड में आपका स्वागत है दोस्तों, आज मैं आपको फिर से बता दूं कि हम जल्द ही अपनी वेबसाइट लॉंच करने जा रहे हैं जहां आपको सरकारी रजिस्ट्रेशन, सरकारी स्कीम्स, लाइसेंसेज एवं धेर सारी टेकनिकल जानकारी उपलप्त कराई जाएगी जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, उनसे अनुरोध है कि वे सीट इजी वर्ल को सब्सक्राइब कर ले ताकि सभी नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच जाएं दोस्तो आप भी अगर अपना करियर सिविल कंस्ट्रक्शन में गवर्मेंट कॉंट्रेक्टर के रूप में बनाना चाहते हैं तो इसके लिए हमारे चैनल पर बहुत सारी जनकारी उपलब्द है अनिक विभागों में रेजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है कौन-कौन से डॉक्योमेंट्स की आविशक्ता पढ़ती है इस संबन में अनिक वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्द है अगर इनके अलावा और कोई प्रशन है तो कमेंट बॉक्स में लिखे हम उनका जवाब देने की कोशिश करेंगे जब भी हमारे अनुरूप कोई सिविल वर्क किसी भी सरकारी विभाग या गैर सरकारी विभाग में निकलता है सबसे पहले हम उसके टेंडर फार्म का अध्यान करते हैं यदि वे वर्क हमें पसंद आता है और लगता है कि इस वर्क को हम कर सकते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में एक प्रशन आता है कि क्या रेट्स भरे जाएं जिससे ये टेंडर हमें मिल सके और रेट निकालने के लिए हमें ये जानकारी होना आवश्चक है कि हम जिस वर्ग को करने जा रहे हैं उसमें हमें कौन-कौन से कार्य कितनी मात्रा में करने हैं जैसे suppose करो हम किसी बिल्लिंग के टेंडर में participate करना जाते हैं तो हमें जानकारी होनी चाहिए कि हमें कितनी खुदाई करनी हैं, कितनी चुनाई करनी हैं, कितना प्लास्टर करना हैं, कितना concrete करना हैं, floor कैसा हैं और कितना बनाना हैं आदी साथ ही SOR में इनके rates क्या है ये भी हमें पता होना जाईए SOR क्या होता है इसके लिए हम पहले ही वीडियो बना चुके हैं जो लोग नहीं जानते हैं वे हमारी वीडियो देख सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है अब ये सब पता करने के लिए हमारे पास उस बिल्डिंग वर्क का डिजाइन एवं ड्रॉइंग होना आवश्यक है और यदि ड्रॉइंग, डिजाइनिंग का जुगार हम कर भी लेंगे तो एक सिविल इंजीनियर भी होना बहुत आवश्यक है जिससे कि वे इंजीन ड्रॉइंग डिजाइन को उपयोग कर उक्त बिल्डिंग में लगने वाले आइटम्स की क्वांटिटी निकाल सके जिससे हम अपने टैंडर के लिए रेट्स निकाल सकेंगे इतना सब कुछ करने में हमारा बहुत सारा समय बर्बाद हो जाएगा जी शैडियूल हमें ये सुविदा उपलब कराता है कि किस वर्ग में कितनी क्वांटिटी में क्या क्या वर्ग होने है क्या क्या आइटम लगने है और SOR में उनके रेट्स क्या है और जब ये दोनों हमें मालूम हो तो हम साइट विजिट करके अपने टैंडर की रेट आसानी से निकाल सकते हैं बहुत से लोग इसे जी शैडियूल ये जनरल शैडियूल बोलते हैं और बहुत लोग इसे एस्टिमेट बोलते हैं तो टेंडर भरने से पहले ये जो सारे प्रिश्ण हमारी दिमाग में आते हैं, उन सब के उत्तर हम इसी जी शैडियूल का उप्योग करके ले सकते हैं. तो जी शैडियूल से हम अपना टेंडर भरने के लिए रेट्स निकाल सकते हैं, क्योंकि जब क्वांटिटी ओफ वर्क हमें पता हो, तो उसके बाद हम तुरंट पता कर सकते हैं कि किस वर्क की कॉस्टिंग कितनी होने वाली है, इस वर्क में कौन से आइटम फायदे के हैं औ और कौन से नुकसान देने वाले हैं, क्योंकि प्रतेक वर्क में कुछ आइटम जादा फायदे वाले, कुछ कम फायदे वाली, तो कुछ नुकसान वाली भी हो सकते हैं, अगर जी शैडियूल हमारे पास है, तो हम चुटकियों में पता कर सकते हैं कि हमें क्या रेट्स अप अपने टैंडर पोटल से ही मिलता है आएये देखते हैं कि से कैसी डाउलूट किया जाता है दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक करने में बहुत कंजूश करते हैं चलिए कोई नहीं आपकी इच्छा आईए जानते हैं इसे कैसे डाउनलोड किया जाता है इसे हम बिना टेंडर परचेस किये भी डाउनलोड कर सकते हैं आईए चलते हैं government की टेंडर website पर और यहाँ किसी भी एक टेंडर को open कर लेते हैं चलिए दूसरे page पर चलते हैं ये ग्रामेड यांत्र की विभाग मतलब R.E.S. त्वारा, C.M.G.S. बाई, अर्थात, मुख्यमंतरी, ग्रामसणक योजना के अंतरगत जारी किया गया है यहां देखिए, यहां दिया गया है टेंडर डॉक्यूमेंट और यहां इसके फोल्डर की अंदर जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, उनके नाम दिये गए है इन में से एक यह G-Schedule है इसे डाउनलोड कर लेते हैं देखिए, यहां कॉलम वाइस सारी डेटेल दी गई है कि कौन सा कार्य कितनी कॉंटिटी में किया जाना है वह S.O.R. में इसके लिए क्या रेट निर्धारित है इससे हम अपने टेंडर के लिए सब डेटेल निकाल सकते हैं तो दोस्तों कैसी लगी आज की वीडियो यदि कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लेखे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ छेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें सेट इजी वर्ल्ड से मैं हूँ सलोनी सेट थैंक्यू